आजकल आप देख रहे हैं लोकल के लिए वोकल वोकल फॉर लोकल इसके साथ ही लोकल फॉर डिवाली इसके मंत्र को इसकी गुन्ज चारों तरव अब सुनाई देने लगी है मेरा बनारस के लोगों से भी और देशवासियों से भी मेरा कहना है लोकल फॉर डिवाली को खुँप प्रमोट करें खुँप प्रचार करें कितने शांदार है किस तरह हमारी पहचान है तो ये बातें दूर दूर तक जाएगी इससे स्थानिय पहचान तो मजबुत होगी ही जो लोग इन सामानों को बनाते हैं उनकी दिवाली भी और रोशन हो जाएगी इसलिए मैं देश वाचियों को दिवाली की पुर्व बार बार आग्रह करता हूं कि हम लोकल के लिए आग्रही बने हर कोई भोकल बने लोकल के लिए दिवाली बनाएं लोकल के साथ आप देखिए पूरी अर्थ बवस्ता में एक नई चेतना आजाएगी नई जान आजाएगी वो चीजें जिसमें मेरे देश वासी के पसीने की महक हो जो चीजें मेरे देश के नवजवानों की बुद्धी शक्ति का परिचायक हो वो चीजें जो मेरे देश के अनेक परिवारों को नए उमंग और उत्सा के साथ नए संकल पर ले करके अपने कारे का विस्तार करने की ताकत देती है उन सब के लिए एक हिंदुस्तानी के नापे मेरे देश वासियों के प्रति मेरा कर्तव्य बनता है मेरे देश की हर चीज के लिए मेरा कमिट्मेंट बनता है आईए इसी भावना के साथ लोकल के लिए वोकल बने दिवाली लोकल से बनाए और सिरफ दिये नहीं बनना कुछ लोकों को दड़कता है लोकल मतलब दिया ले लो नहीं भाई हर चीज हर चीज कोई ऐसी चीज हो जो बिलकुर हमारे देश में बनना संभवी नहीं है हम जुरूर बाहर से लेना पड़ेगा मैं ये भी नहीं कहूँगा कि आपके घर में बाहर से कोई चीज पहले लाई हुई है उसको फैंक दो गंगा जी में बहा दो जी नहीं मैं ऐसे नहीं कहता है मैं इतना ही चाहता हूँ मेरे देश के लोग जो पसीना वहा रहे हैं मेरे देश के नौजवान जो अपने बुद्धी शक्ती सामर्त से कुछन कुछ नए करने की कोशिश कर रहे हैं उनकी उंगली पकड़ना हम सब का दाई तो बनता है उनका हाथ पकड़ना हम सब का दाई तो बनता है उनकी चीजे लेते हैं उनका होसला बुलंद हो जाता है आप देखिए देखते ही देखते हैं विश्वास से भरा हुआ एक नया पूरा वर्ग तयार हो जाएगा